Hello friends, welcome to Divya's kitchen. Friends, आज मैं जो रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, क्योंकि ये है एक बड़ी डिलिशियस चाट की रेसिपी जो बनेगी ये इडली के साथ। जी हाँ, इसके लिए हमें भल्ले नहीं बनाने हैं, लेकिन ये बहुत टेस्टी बनती है। कैसे बनेगी, चलिए। सबसे पहले मैं यहाँ पर दही तैयार कर रही हूँ, जो कि किसी भी चाट के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। ये फ्रेश दही है, इसे मैंने एक छन्नी में डाला है। इस तरह से डालने से ना, हम छन्नी के ऊपर जब डालते हैं दही को और अभी हम इसे सीव करेंगे तो आप देखोगे जो नीचे दही निकलेगा ना, वो बहुत क्रीमी टेक्सचर वाला होता है, क्योंकि चाट के लिए हमें ज़्यादा रनी दही नहीं चाहिए होता है, क्रीमी टेक्सचर वाला दही चाहिए होता है। देखिए, है ना, इस तरह से आप लगातार इसे विस्कर से या स्पेक्चुला की हेल्प से आप इसे बस चलाते जाइए और देखिए जो दही सीव होके निकल रहा है ना, ये बहुत ही इसका एक टेक्सचर ही चेंज हो जाता है, आप नोटिस करोगे। देखिए अब जो इसके बैक साइड में लगा हुआ है ये भी दही बहुत क्रीमी हो चुका है। इसको आप स्पेक्चुला से आप इसे निकाल लीजिए, क्योंकि दही का कोई भी सब वेस्ट नहीं करने वाले हैं हम, ठीक है ना। ये लीजिए, देखिए अब इस तरह से भी अगर कुछ रह गए हैं लम्स, आप उसे क्लियर कर लीजिए। ये स्पेक्चुला एक फ्लैट सरफेस होता है ना, तो इजी हो जाता है। लीजिए, अब आप दही खुद नोटिस करोगे ना नीचे कि इतना क्रीमी है ना, बहुत बढ़िया। और दही आप फ्रेश लीजिएगा। ये देखिए, अब इसमें मिठास लाने के लिए मैं डाल रही हूँ चीनी। आप पाउडर्ड चीनी यूज़ करिए ताकि मिक्स करने में थोड़ा इजी रहता है। अगर आप दानेदार चीनी लोगे तो उसको मिक्स करने में उतना ही टाइम ज़्यादा लगेगा। लेकिन यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा, आपको बीटर यूज़ नहीं करना है, आपको हैंड विस्कर यूज़ करना है, नहीं तो ये लस्सी बन जाएगी। ये देखिए, आप देख रहे हैं ना, छन्ने से इसका टेक्सचर भी बहुत क्रीमी हो चुका है और दही में जब हम चीनी मिक्स करते हैं ना तो थोड़ा सा इसमें रनी टेक्सचर हो जाता है, आप देख सकते हैं ना। ये लीजिए, दही हो गया हमारा तैयार। अब इसे रखिए फ्रिज में ताकि ठंडा हो जाए। अब ये है जी हमारी इडलीज, जो हम कह सकते हैं लेफ्ट ओवर इडली है, या मैं सच्ची बताऊं मैं जानबूझकर ज़्यादा बनाती हूँ ताकि ये चाट पे कर सकूँ। अब इसे आप इस तरह से बड़े-बड़े स्क्वायर पीसेस में कट कर लीजिए। देखिए मैं एक इडली के चार पीसेस करे हैं मैंने। लीजिए, ये हो गई हमारी इडली की तैयारी। अब दूसरी तरफ पैन में लीजिए थोड़ा सा बटर या देसी घी। अब बटर या देसी ही घी लीजिएगा, रिफाइंड ऑयल मत लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर हमने रोस्ट करने हैं मखाने। मखाने इस चाट को नो डाउट हेल्दी भी बनाएंगे और एक बढ़िया एक टेक्सचर देंगे, एक क्रंचीनेस देंगे और हमारी चाट में ना एक वैरायटी ऐड ऑन कर देता है। लो फ्लेम पर मखानों को रोस्ट कर लीजिए। चलिए अब इसे साइड में रख लेते हैं, ये रोस्ट हो गए हैं। अब सेम पैन में मैंने फिर से थोड़ा सा घी लिया है, क्योंकि इसमें हम रोस्ट कर रहे हैं राई। ये जितनी भी कुकिंग कर रहे हैं ना हम, ये लो फ्लेम पर करनी है, क्योंकि हमारा कुछ भी इंग्रेडिएंट ना जलना नहीं चाहिए। थोड़ी सी हींग, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है ना इस टाइम। थोड़ी सी ड्राइड रेड चिली, अब इसे भी देखिए हमने कुक कर लिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ उड़द की दाल और चना दाल, बहुत थोड़ी थोड़ी। इससे हमारी चाट में एक स्वाद तो आएगा ही और एक बाइट में ना क्रंचीनेस आ जाएगी। अब थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्च और थोड़ा सा नमक। नमक आप देख के डालिएगा, क्योंकि अगर आप इडली में नमक डाल के उसे स्टीम करती हैं तो नमक आप उस हिसाब से डालिए। और फ्रेश करी पत्ता, इसे हम लो फ्लेम पर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि मसाले हमारे अच्छे से कुक हो जाएं। और डालिए इसमें ये कटी हुई इडली। बस इसे इस तरह से हम एक से दो मिनट के लिए, या जब तक इडली के ऊपर अच्छे से कोटिंग हो जाती है ना, उस टाइम तक इसे हम कुक करेंगे। हम यहाँ पर एज it is idli भी यूज़ कर सकते थे, लेकिन वो फ्लेवर नहीं आता, इडली वो खालीपन सा रहता बाइट में। लेकिन इस तरह से देखिए कितने फ्लेवर आ गए हैं इसमें ना, मसालों के हैं, थोड़ी सी मिर्ची है, थोड़ा सा दाल का क्रंचीनेस है। उसे भी हम ठंडा कर लेंगे। अब देखिए, अब हमने करनी है प्लेटिंग। सर्विंग प्लेट ली है, उसमें दही बिछाई है एक लेयर, और ये हमारी ठंडी करी हुई इडली के क्यूब्स। बाजार में भी डिस्पोजेबल प्लेट होती है ना, इसलिए मैं भी सर्विंग डिस्पोजेबल में ही कर रही हूँ ताकि पूरी फीलिंग आनी चाहिए। अब रोस्टेड मखाना, ये मैं थोड़ा सा एक फ्लेवर ऐड ऑन कर रही हूँ इसमें शेजवान सॉस, ताकि और स्पाइसीनेस के लिए और मज़ेदार फ्लेवर के लिए। आप ये स्किप भी कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप मत डालिए। डालेंगे तो फ्लेवर एनहांस ही होगा, नहीं डालेंगे तब भी बहुत टेस्टी बनेगी। ये है घर की बनी हुई हरी चटनी, जो मेरे ख्याल में हर घर में तैयार रहती है। ये है इमली की चटनी, जिसकी रेसिपी मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, इमली के साथ भी और अमचूर के साथ भी। ये आप अपने फ्लेवर के हिसाब से कम ज़्यादा कीजिए। अब इसे हम ढक देंगे दही के साथ, जो हमने फ्रिज में रखा था ना ठंडा होने के लिए, वही। यहाँ पर दही एकदम ठंडा ठंडा ही चाहिए, क्योंकि चाट जितनी ठंडी होगी ना उतनी मज़ेदार होगी। अब इसके ऊपर फिर से मैंने डाली है हमारी चटनियाँ, हरी चटनी, इमली की चटनी, जो हमारी चाट को मज़ेदार और चटाकेदार बनाती है ना। थोड़ा कलरफुल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर डाले हैं अनार के दाने और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट हम डाल देते हैं ताकि लुक वाइज भी अच्छा लगे और हेल्दी भी होगा। ड्राई फ्रूट आप अपनी मनपसंद डालिए। थोड़ा सा हम डाल रहे हैं यहाँ पर जीरा पाउडर, और ये नायलॉन सेव घर पे होती है तकरीबन, तो देखिए। और थोड़ा सा धनिया डाला है मैंने गार्निश करने के लिए। और कितनी झटपट हमारी ये चाट तैयार हो गई है ना, है ना मज़ेदार। बहुत जल्दी बन जाती है और बहुत बहुत टेस्टी बनती है। आप इसमें अपनी मर्ज़ी से और फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। आप कुछ भी, आप इसमें एप्पल ऐड कर सकते हैं, आप इसमें बॉइल्ड आलू ऐड कर सकते हैं, जो मर्ज़ी ऐड कीजिए। ये चाट बहुत टेस्टी है, बहुत इजी बन जाती है। आप इसकी प्रिपरेशन करके भी रख सकते हैं ना, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप ये इडली चाट और मुझसे शेयर कीजिएगा कि आपको कैसी लगी। Thank you, thanks for watching Divya's Kitchen.